हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो पिछले वीडियो के कंटिन्यूशन में है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि अगर हमें waveform दिया गया है तो उसका एवरेज वैल्यू कैसे फाइंड करना है। इस वीडियो में भी हम एक waveform लेने वाले हैं और उसका एवरेज फाइंड करने वाले हैं, लेकिन as compare to previous example ये waveform कुछ अलग टाइप का रहेगा, थोड़ा डिफरेंट रहेगा। तो हमें पता है कि अगर हमें एवरेज वैल्यू फाइंड करना है तो हमें ये फोर डिफरेंट स्टेप्स एग्जीक्यूट करने होते हैं। जैसे कि पहले स्टेप में हमें चेक करना होता है कि ये जो waveform है वो सिमेट्री है या नहीं सिमेट्री है। अगर waveform सिमेट्री है तो स्टेप फोर में हमें ये फार्मूला यूज़ करना होता है। अगर waveform सिमेट्री नहीं है तो फोर्थ स्टेप में हमें ये फार्मूला यूज़ करना होता है। सेकंड स्टेप में हमें फाइंड करना होता है कि ये जो waveform है उसके पूरे एक साइकिल का ड्यूरेशन कितना है। और थर्ड स्टेप में हमें चेक करना होता है कि जो waveform का एक साइकिल है वो पूरा कंटिन्यूस है कि नहीं। अगर वो कंटिन्यूस नहीं है तो waveform को हमें ब्रेक करना होता है, उसका मतलब हमें इंटरवल्स बनाने पड़ते हैं और हर एक इंटरवल के लिए हमें एक इक्वेशन लिखना ज़रूरी होता है। Interval deals with x axis and equation deals with y axis. Third step में जब हम इंटरवल लिखेंगे तब हम टैबुलर फॉर्म में इंटरवल और उसका इक्वेशन लिखेंगे। फोर्थ स्टेप में हमें आइदर ये फार्मूला यूज़ करना है या ये फार्मूला यूज़ करना है, डिपेंडिंग अपॉन हमारा waveform सिमेट्री है या नहीं सिमेट्री है। तो लेट्स टेक एन एग्जांपल। ये हमारा जो waveform दिया गया है वो प्योरली साइन waveform नहीं है। ये जो पार्ट है ज़ीरो से लेके पाई तक वो रिपीटेडली आ रहा है, उसमें भी कुछ पार्ट साइन waveform जैसा लग रहा है लेकिन कुछ पार्ट उसका मिसिंग है, कट किया हुआ है। तो हमें पहला ढूंढना है उस वो waveform सिमेट्री है या नहीं सिमेट्री है। एक्स एक्सिस के ऊपर का जो एरिया है वो पॉजिटिव एरिया है, एक्स एक्सिस के नीचे जो एरिया है उसको नेगेटिव एरिया कहा जाता है। इस waveform में नेगेटिव एरिया कुछ नहीं है, उसकी वजह से जो waveform है वो सिमेट्रिक नहीं है, नॉन सिमेट्रिक है। तो मैं ये लिखूंगा इधर waveform is not symmetric. उसके बाद हमें ढूंढना है कि ड्यूरेशन ऑफ वन साइकिल, जो पार्ट रिपीटेडली आ रहा है उसको कहते हैं ड्यूरेशन ऑफ वन साइकिल। इधर जो पार्ट है जीरो टू पाई वो हमेशा आ रहा है, उसका मतलब duration of one cycle is pi. Third step में हमें लिखना है कि हर एक इंटरवल में कर्व का इक्वेशन क्या है। अभी हम लिखेंगे इधर ये जो पूरा एक साइकिल है उसमें कितने इंटरवल्स है, उसका मतलब कर्व कहाँ चेंज हो रहा है, कर्व कहाँ कंटिन्यूस नहीं है। जैसे कि इधर से इधर तक it is a purely sine waveform, लेकिन इधर जिसमें x axis value is a phi one और थीटा वन। उसके बाद जो इक्वेशन है वो चेंज हो रहा है, जो कर्व का इक्वेशन है वो चेंज हो रहा है, उसका मतलब कर्व कंटिन्यूस नहीं है आफ्टर थीटा वन। उसके बाद यहाँ जो actually peak of sine waveform जो हमेशा आता है पाई बाय टू पे, तो उसका मतलब पाई बाय टू के बाद भी कर्व का इक्वेशन चेंज हो रहा है, उसका मतलब कर्व यहाँ कंटिन्यूस नहीं है। उसके बाद कर्व कंटिन्यूस है from this point to this point, तो उसका मतलब जो waveform है कुछ पार्ट में डिवाइड है, जैसे कि ज़ीरो टू थीटा वन ये एक सेक्शन है या फर्स्ट इंटरवल है, theta one to pi by two ये सेकंड इंटरवल है, and pi by two to pi ये थर्ड इंटरवल है। कुल मिला के there are three intervals. Intervals का मतलब at this particular points equation of curve is changing. तो वो उसके हिसाब से मुझे एक टेबल बनाना है और टेबल में हमें इंटरवल्स लिखना है और इक्वेशन भी लिखना है। तो लेट्स से पहला इंटरवल वो है zero to theta one. Theta one का वैल्यू मैंने फाइंड नहीं किया है, वो मुझे पहला फाइंड करना होगा, जिसमें जो कर्व है वो है साइन waveform का। साइन waveform का इक्वेशन रहता है V M into sine of theta. दूसरा जो इंटरवल है वो है थीटा वन से लेके पाई बाय टू तक, जिसमें वाई एक्सिस का वैल्यू है zero point eight six six V M. और थर्ड इंटरवल है pi by two to pi, जिसमें फिर एक बार साइन waveform है, तो इक्वेशन है V M sine of theta. लेकिन इस इंटरवल में मुझे थीटा वन का वैल्यू पता नहीं है, वो पता करना है। अभी मुझे ढूंढना है थीटा वन का वैल्यू। थीटा वन का वैल्यू उसका मतलब ये जो कर्व है जो कंटिन्यूस है थीटा वन तक, जब एक्स एक्सिस का वैल्यू थीटा वन है तब वाई एक्सिस का वैल्यू है zero point eight six six V M. ये पूरा साइन waveform है, तो उसका मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ। जैसे कि इक्वेशन है v is equal to V M sine of theta, ये standard equation of this curve. लेकिन मुझे ढूंढना है थीटा वन का वैल्यू, तो मैं इधर लिखूंगा थीटा वन, जब एक्स एक्सिस का वैल्यू थीटा वन है तब वाई एक्सिस का वैल्यू है zero point eight six six, zero point eight six six into V M. तो V M V M cancel हो जाएगा और आ जाएगा zero point eight six six is equal to sine of theta one, and therefore theta one value is equal to, we can use calculator for the same and you can get the answer of theta one. ये जो एंगल है pi by two, pi by two, pi, ये सभी रेडियंस में है, तो थीटा वन भी रेडियंस में फाइंड करो because we have to use formula. तो थीटा वन का वैल्यू जो आ रहा है वो है पाई बाय थ्री।
तो थीटा वन का वैल्यू पाई बाई थ्री मुझे यूज़ करना है फॉर्मूले के टाइम। तो हमने तीन स्टेप्स अलग अलग लिखे हैं। फोर्थ स्टेप है for symmetric waveform we have to use this formula, for unsymmetric या non symmetric we have to use this formula. जो फार्मूला है ये वाला हमें अभी यूज़ करना है because our waveform is a not symmetric waveform. हमें ये फार्मूला यूज़ करना है, मैंने इधर लिखा है integration of full cycle, equation of cycles. अभी हमारे पास जो फुल साइकिल है उसमें तीन अलग अलग इंटरवल्स है, तो हमें तीन अलग अलग इंटीग्रेशंस लिखने पड़ेंगे। और जो बेस लेंथ है फुल साइकिल का बेस लेंथ है पाई, जो हमने ढूंढा है सेकंड स्टेप में। तो मैं इधर लिखूंगा, इधर base length of full cycle is one upon pi. उसके बाद ब्रैकेट के अंदर इस पूरे पार्ट के लिए तीन अलग अलग इंटरवल्स है, वो मैं यूज़ करने वाला हूँ। पहला इंटरवल है zero to pi by three, उसका मतलब थीटा वन, जिसमें साइन waveform का इक्वेशन मुझे यूज़ करना है। उसके बाद सेकंड जो इंटरवल है वो है pi by three to pi by two, जिसमें वैल्यू जो है वो प्योरली कांस्टेंट है zero point eight six six V M. और जो थर्ड इंटरवल है वो है pi by two to pi, जिसमें ये साइन waveform मुझे कंसिडर करना है, तो V M into sine of theta into d theta bracket complete. तो ये जो पूरा ब्रैकेट है तो मैंने लिखा है इस पार्ट के लिए। अभी मुझे कैलकुलेटर यूज़ करना है and I have to get the answer. But before that ये जो वी एम का टर्म है I can take outside because तीनों जगह पे कॉमन है। तो मैं इधर लिखता हूँ वी एम, जो बचा हुआ पार्ट रहेगा वो मुझे लिखना है वन। अभी इस पूरे ब्रैकेट को मुझे बाय यूजिंग कैलकुलेटर सॉल्व करना है and I have to get the answer. अगर आपने ये सॉल्व किया तो आपको आंसर मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव। अगर आपने ये सॉल्व किया तो आपको आंसर मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर्टी फाइव और आपने ये सॉल्व किया तो आपको आंसर मिल जाएगा वन। तो zero point five plus zero point four five plus one, इसका आपको आंसर मिल जाएगा one point nine five. One point nine five divide by pi multiply V M, one point nine five divide by pi, जिसका आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू वन। तो इस तरह हमें एक waveform दिया था और उस waveform का हमने फाइंड किया है एवरेज वैल्यू।